ओके गाइस, तो बहुत सारे लोग को एक्चुअली serverless का मतलब नहीं पता होता है। जैसे मुझे भी लगता था पहले कि serverless का मतलब होता है सर्वर के बिना, मतलब हम सर्वर को यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, एंड बहुत सारी कंफ्यूजन है serverless के बारे में। तो इस वीडियो में हम लोग यही चीज़ क्लियर करने वाले हैं कि एक्चुअली serverless architecture का मतलब क्या होता है, इसको पूरे अच्छे से समझेंगे एंड साथ ही साथ में इसके क्या advantages हैं, अगर आप इसको यूज़ भी करते हो तो उसके क्या फ़ायदे हमें मिलने वाले हैं, एंड अगर हमें कुछ फ़ायदे मिलेंगे यार तो कुछ नुकसान भी मिलेंगे। ये सब चीज़ हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं और serverless को detail में समझते हैं। हो सकता है आपको फ्यूचर में यूज़ करना हो, हो सकता है आप किसी कंपनी में जा रहे हो वहाँ पे आपको यूज़ करना हो, तो इसको हम लोग को समझना ज़रूरी है। आपको क्या करना है, बस हमें मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना है एंड अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर कर देना। और आप, आप कहाँ से देख रहे हो, आपका नाम कमेंट सेक्शन में जरूर होना चाहिए। तो यार इस वीडियो का लाइक एम रखते हैं 1500 लाइक। ओके सो चलिए भाई हम लोग समझते हैं कि एक्चुअली serverless का मतलब क्या होता है। तो यार serverless को समझने से पहले हमें वीपीएस समझ में आना चाहिए। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यार जब आप कोई अपना कोड लिखते हो, वेब एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हो, मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वेब एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ, या फिर कोई एपीआई, एपीआई भी एक तरह के वेब एप्लीकेशन होता है। तो अगर कोई एप्लीकेशन लिखते हो, उसको डिप्लॉय करते हो, तो अलग अलग तरीके से डिप्लॉय कर सकते हो, ठीक है। जिसमें एक सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला तरीका है शेयर्ड होस्टिंग। आप एक स्पेस खरीदते हो, एक होस्टिंग खरीदते हो जो कई सारे लोग को बीच में शेयर, जो शेयर होती है, मतलब आपको उसमें कुछ हिस्सा मिलेगा, लिमिटेड स्पेस वगैरह होंगी एंड वो शेयर्ड होस्टिंग उसी का नाम में है। दूसरा तरीका, हम लोग अपना खुद का एक वर्चुअल प्राइवेट सर्वर बनाते हैं, वीपीएस बनाते हैं एंड ये हमने बनाया होगा, आपने भी बनाया होगा, अगर आपने aws use किया होगा, डिजिटल ओशन यूज़ किया होगा, या फिर गूगल क्लाउड अज्योर यूज़ किया होगा, तो वहाँ पे भी आपने वीपीएस क्रिएट किया होगा, एक खुद का सर्वर। एंड जब आप खुद का सर्वर क्रिएट करते हो तो वहाँ पे मल्टीपल चीज़ करते हो। मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे वीपीएस की बात कर रहा हूँ, वर्चुअल प्राइवेट सर्वर की बात करता हूँ, ठीक है। सपोज यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल लेता हूँ और आप बस हमारे साथ समझते जाइएगा भाई, ठीक है। सपोज हमें एक एप्लीकेशन डिप्लॉय करना, वी हैव अ एप्लीकेशन, हमारे पास यहाँ पे एक एप्लीकेशन है, this is actually our app. क्या है भाई, एक हमारा ऐप है और एप्लीकेशन है ऐप, एंड इसे हमें क्या करना है, इसे हमें होस्ट करना है गाइस। क्या करना है, इसे हमें होस्ट करना है। तो अगर मुझे होस्ट करना है तो क्या करूंगा, इसको हमें होस्ट करना है एंड अगर होस्ट करना है तो ऑब्वियसली बात हमें क्या चाहिए, हमें एक सर्वर चाहिए। फिर से समझिए, हमें एक सर्वर चाहिए जहां पे हम इसको डिप्लॉय कर सकें। क्या कर सकें, इसको डिप्लॉय कर सकें। तो यार अब हमारे पास ऑप्शन आता है कि या तो हम वर्चुअल प्राइवेट सर्वर लें, या तो हम और भी तरीके यूज करें, बट अभी हम यहाँ पे समझ रहे हैं वीपीएस। तो हम क्या करेंगे, हम, हम यहाँ पे वीपीएस का यूज करेंगे और वीपीएस का सबसे बड़ा तरीका है क्लाउड। हम लोग क्लाउड यूज करेंगे। सपोज हम गए aws पे, हम गए कहाँ पे, aws पे, aws, हम गए aws पे, इसको ब्लैक कर देते हैं यार, हाँ aws पे। एंड aws हमें, क्योंकि हमें पता है aws एक क्लाउड प्लेटफॉर्म है, तो वो हमें सारे हार्डवेयर प्रोवाइड कर देगा। हमें वहाँ पे सर्वर खरीदना नहीं है, सर्वर को मैनेज करना नहीं, सर्वर लगाना नहीं, ये सब चीज़ नहीं करनी है। तो हमें करना क्या है, aws हमें बहुत सारी सर्विसेज गाइस प्रोवाइड करता है, बहुत सारी सर्विसेज हमें प्रोवाइड करता है।
तो उन सर्विसेज का हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल AWS हमें एक सर्विस प्रोवाइड करता है जिसका नाम है, अगर मैं बताऊं E C two instance, E C two instance, E C two instance या ई सी टू सर्विस है जिसमें हम इंस्टेंसेस क्रिएट कर सकते हैं। समझ में आया? ई सी टू सर्विस है जिसमें हम इंस्टेंसेस क्रिएट कर सकते हैं। अब इंस्टेंसेस का मतलब अगर हम ई सी टू में इंस्टेंस क्रिएट करते हैं तो वो हमारा एक वर्चुअल प्राइवेट सर्वर होता है, ठीक है। तो सपोज हम यहाँ पे अपना इंस्टेंस क्रिएट करेंगे, ठीक है। So let me draw here, हम यहाँ पे एक इंस्टेंस क्रिएट करेंगे। जब हम इंस्टेंस क्रिएट करेंगे तो वहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ें बतानी पड़ेंगी। क्या क्या बतानी पड़ेंगी बस आप समझते जाइएगा, ठीक है। मैं आपको detail में सब चीज़ समझा रहा हूँ। तो हमें वहाँ पे बताना पड़ेगा भाई कि आप कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करोगे, कौन सा ओ एस यूज़ करोगे। सपोज आपने वहाँ पे उबंटू बताया तो एग्जैक्टली उबंटू आप यूज़ करोगे। देन आप उसमें ये चीज़ भी बताओगे कि आप इसकी रैम कितनी रखना चाह रहे हो, आप एक G B machine spin up करना चाह रहे हो, उसकी एस एस डी या कह सकते हो कितनी हार्ड डिस्क होगी। सपोज आपने वहाँ पे यूज़ किया पाँच सौ जी बी हार्ड डिस्क, ठीक है। तो ऐसे करके आप सारी कॉन्फ़िगरेशंस बता दोगे एंड वो वाली मशीन स्पिन अप हो जाएगी। दैट मीन्स वो वाली मशीन आपकी यहाँ पे चालू हो जाएगी, ठीक है। आपकी मशीन स्पिन अप हो गई, दैट मीन्स आपने ई सी टू इंस्टेंस से क्रिएट किया एंड इसका नाम हम लोग देते हैं इंस्टेंसी। ये हमारा एक इंस्टेंसी है, ये हमारा इंस्टेंसी है। दैट मीन्स एक आपका सर्वर बन के क्रिएट हो चुका है। इंस्टेंस मीन्स एक अपना आपका वीपीएस बन के क्रिएट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वीपीएस, वीपीएस। तो ये हमारा एक वीपीएस सर्वर रेडी है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं गाइस, इस वीपीएस का यूज़ कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन को डिप्लॉय करने के लिए। इस वीपीएस की खास बात क्या है, वर्चुअल प्राइवेट सर्वर की खास बात यह है कि इसका एक हम लोग एलोकेट कर लेंगे आईपी एड्रेस। क्या एलोकेट कर लेंगे? आईपी एड्रेस। एंड इस आईपी एड्रेस से हम लोग क्या कर सकते हैं, इस आईपी एड्रेस को अपने सर्वर को कहीं भी, सर्वर को कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। सर्वर को कहीं भी यूज़ करने का सिंपल मतलब होता है कि यार हमने इसके अंदर कोई एप्लीकेशन डाला और उस एप्लीकेशन को आईपी के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। सपोज इसके अंदर हमने डाल दिया अपाचे, तो इसके आईपी के थ्रू हम इस अपाचे, इस वाले अपाचे सर्वर को कहीं भी यूज़ कर सकते हैं जो हमारे इंस्टेंस के अंदर चल रहा है। बात समझ में आ गई? दैट मीन्स ये हमारा एक कंप्यूटर है खुद का, और खुद का कंप्यूटर तो इसके अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे, कोई भी चीज़ इंस्टॉल करेंगे। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज हमें इंस्टॉल करना है स्प्रिंग बूट का एप्लीकेशन, तो हमें जब हमारा यहाँ पे पूरा सिस्टम मिल चुका है, सर्वर मिल चुका है, तो हमें सॉफ्टवेयर भी उसी हिसाब से इंस्टॉल करने पड़ेंगे, सॉफ्टवेयर्स भी उसी हिसाब से इंस्टॉल करने पड़ेंगे। सपोज आपको स्प्रिंग बूट का एप्लीकेशन डिप्लॉय करना है तो आपको जावा का एनवायरनमेंट चाहिए। So we have to host different या we has we have to install run times. जैसे मैंने आपको बताया कि हमें जावा चाहिए यहाँ पे, ठीक है, हमें डेटाबेस चाहिए तो हमें डेटाबेस भी लगाना पड़ेगा यहाँ पे, इंस्टॉल करना पड़ेगा। डीबी भी, डीबी इंस्टेंस भी चाहिए हमें यहाँ पे, तो हम सपोज माई एसक्यूएल डीबी यूज़ कर रहे हैं तो माई एसक्यूएल डीबी, तो ये भी हमें चाहिए होगा। बात समझ में आ रही है? आई थिंक बात आपको प्रॉपरली समझ में आ रही होगी। तो ठीक है। तो जितनी भी जितने भी सॉफ्टवेयर आपको चाहिए वो सब आप यहाँ पे इंस्टॉल करोगे। जब आपका सॉफ्टवेयर एक बार डन हो जाएगा, ये सब चीज़ आपने एक बार कर लिया, क्या कर लिया भाई, ये सब चीज़ आपकी डन हो चुकी है, तब आप क्या करोगे यार, तब आप अपने एप्लीकेशन को यहाँ पे डिप्लॉय कर सकते हो। दैट मीन्स अपने ऑपरेटिंग सिस्टम में कॉपी करोगे एंड देन आप अपने एप्लीकेशन को यहाँ पे, अपने एप्लीकेशन को यहाँ पे लाओगे, अपने एप्लीकेशन को यहाँ पे लाओगे, दैट मीन्स अपलोड करोगे। एंड ये एप्लीकेशन क्या करेगा, ये एप्लीकेशन बहुत आसानी से बाकी सॉफ्टवेयर को यूज़ कर पाएगा, जैसे आपके लोकल सिस्टम में होता है, जैसे आपके लोकल सिस्टम में होता है। बात समझ में? इतना काम सबको मैनेज करना, यहाँ पे मैनेज करना है। अब क्लाउड का फायदा यही कि आपको हार्डवेयर नहीं मैनेज करना, ये हमारे हार्डवेयर्स थे, ये हमारे सारे हार्डवेयर्स हैं, तो इसे हमें मैनेज नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ हमें सॉफ्टवेयर्स को मैनेज करना। We have to manually manage all the things, manage, हमें ये मैनेज करना पड़ेगा। कोई सॉफ्टवेयर क्रैश हो गया तो हमें देखना पड़ेगा, कोई कुछ हो गया तो हमें देखना पड़ेगा। बात समझ में? तो ये हमें वीपीएस में, वर्चुअल प्राइवेट सर्वर में करना पड़ता था। अब ये हम aws का यूज़ कर रहे हैं, अगर हम क्लाउड का यूज़ करते हैं तो वहाँ भी हम मशीन स्पिन अप कर सकते हैं। एंड हमें अगर ड्रॉपलेट यूज़ कर रहे होते, डिजिटल ओशन, डिजिटल ओशन में भी हमें यही काम करना पड़ता है और यही करते हैं, मैनुअली करते हैं। ओके, अच्छा, अगर आपको ड्रॉपलेट बनाना सीखना है, डिजिटल ओशन की सीरीज है तो मैंने उसको डाल रखी है, उसमें मैंने डिप्लॉय करना सिखा रखा है। तो आपको अगर सीखना है कि वीपीएस में कैसे हम होस्टिंग वगैरह करते हैं, देन हम काम कर सकते हैं। मैं मैनुअली ये सब करना पड़ेगा, कहने का मतलब करना मैनुअली पड़ेगा, बट टूल्स ऐसे अवेलेबल हैं जिससे आप चीज़ों को ऑटोमेट कर सकते हो, C D, C D C I pipeline, pipelines वगैरह बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें, बट वो काम इसी के ऊपर करेंगे। बात आती है कि चलो भैया, अब ये सारा मैनुअल काम जो है हमारे पास, ये मैनुअल काम क्या हो अगर ये चीज़ ऑटोमेट हो जाए। जी हाँ गाइस, तो यहाँ पे ये चीज़ हो जाएंगी with the help of serverless. Serverless हमें ये फ़ायदा प्रोवाइड करेगा, serverless हमें ये फायदा, फ़ायदा प्रोवाइड करेगा। बस आप serverless को समझिएगा। यहाँ पे जो ये सारे सॉफ्टवेयर, ये सारे सर्वर आप मैनेज कर रहे थे, वो serverless में आपको नहीं करना पड़ेगा, वो serverless में आपको नहीं करना पड़ेगा। बस आप देखते जाइए। तो serverless में करना क्या पड़ेगा, serverless में यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, serverless में, serverless में एग्जैक्टली serverless मतलब बिना सर्वर का है, वो आपके लिए है, मेरे लिए है बिना सर्वर का। दैट मीन्स अगर ये मैं हूँ तो मेरे लिए बिना सर्वर का है, but at the end background में क्या हो रहा होगा, ये सब चीज़ें सर्विस प्रोवाइडर मैनेज कर रहा होगा। तो इसमें aws की टीम या aws के लोग उसे मैनेज कर रहे होंगे, aws उसे मैनेज कर रहा होगा। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे अगर लेट सपोज कि हम अगर यूज़ कर रहे हैं aws, aws use कर रहे हैं, तो aws भी serverless की सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, जिसको हम बोलते हैं aws lambdas। तो aws lambda use कर सकते हैं हम लोग। तो हमें यहाँ पे aws lambda अगर हम यूज़ करें तो हम serverless का फ़ायदा उठा सकते हैं, serverless फीचर का उठा सकते हैं। इसमें क्या करना है, इसमें आपको अपना कोड बस डिप्लॉय करना है, दैट्स इट। आप यहाँ पे अपना कोड डाल दीजिए, बस यहाँ पे आप अपना कोड डाल दीजिए। We have to just only deploy the code. हमें यहाँ पे सिर्फ अपना कोड या फिर हमें यहाँ पे एक फंक्शन लिखना है, अलग अलग इसमें भी है, बस आप ये समझिए यहाँ पे आपको सिर्फ कोड लिखना है एंड रेस्ट ऑफ द जितना भी चीज़ होगी, चाहे वो सर्वर से लेकर के या रन टाइम से लेकर के वो सब चीज़ यहाँ पे AWS टेक केयर कर लेगा, AWS सारा ध्यान ले, ले रख लेगा, AWS, AWS, ठीक है, दैट्स इट। आपको यहाँ पे बैकएंड में मैनेजमेंट नहीं करना है, दैट मीन्स आपको मैनेज, मैनेजमेंट रन टाइम्स वगैरह नहीं इंस्टॉल करने हैं, सब चीज़ बैकएंड में हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे खड़े होकर देख रहे हो, सो लेट सपोज हम यहाँ पे बना देते हैं भैया, यहाँ पे मैं हूँ, दिस इज आई एम, अगर मैं यहाँ पे हूँ तो ये मैं हूँ, ठीक है, मैं हूँ, यहाँ हाथ वाथ भी मेरे, तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे just we have to push the code, हमें सिर्फ क्या करना है, या मुझे सिर्फ यहाँ पे फंक्शन लिखना है, लैम्डा फंक्शन, और वो फंक्शन जैसे आप रिक्वेस्ट हिट करोगे वो अपने आप से कॉल हो जाएगा वो फंक्शन। बात समझ गए आई थिंक, ठीक है। तो अब अगर मैं बोलूँ कि अच्छा आप क्या करिए, आप अब बताइए कि serverless का मतलब होता है, तो serverless का क्या मतलब होता है, तो आप सिंपली बोलोगे कि हमें, हम एप्लीकेशन को बिल्ड करते हैं और रन करते हैं without managing any server, that's called a serverless architecture. वही हमारा serverless architecture होता है। तो जैसे हम aws lambda use कर सकते हैं, वहाँ पे हम फंक्शन लिखेंगे और डायरेक्टली हम उस फंक्शन को एपीआई के थ्रू कॉल कर सकते हैं, गेटवे बना करके, एक एचटीटीपी गेटवे बना लें, उनको कॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या इसमें डिफरेंस क्या है, तो इसमें बहुत सारा डिफरेंस है। जब हम ये ऊपर वाला आर्किटेक्चर यूज़ करते हैं, ये वाला आर्किटेक्चर ऊपर वाला, मैं इधर लिखूंगा ऊपर, इधर लिखूंगा तो आप ऊपर वाला समझिएगा, इधर लिखूंगा तो मैं नीचे वाला समझिएगा, ठीक है। ये है विद सर्वर, ये है विदाउट serverless. तो यहाँ पे जो कॉस्टिंग वगैरह होती है वो आपको ज़्यादा पे करनी पड़ सकती है, तो थोड़ा सा कॉस्टिंग को भी समझ लेते हैं। और यहाँ पे आपको कॉस्टिंग कम करनी पड़ सकती है। ये आप नहीं मैनेज कर रहे हो, दैट मीन्स AWS अपने हिसाब से मैनेज करेगा, जिस, जिस हिसाब से उसे मैनेज करना है वो मैनेज करेगा। तो सपोज आपने serverless पे कोई लैम्डा लिख दिया, कोई फंक्शन लिख दिया, उसका यूज़ नहीं हो रहा है तो वो यूज़ नहीं होगा, वो चलेगा नहीं। वो तभी चलेगा जब आप उसको यूज़ करोगे, और वो जब चलेगा तभी आपको उसे पैसा, आपको उसका पैसा देना है। बात समझ में? तो इसमें जो चार्जिंग होती है, इसमें जो चार्ज आपका पड़ेगा, बिल जो जनरेट होगी पर रिक्वेस्ट के हिसाब से जनरेट होगी, पर रिक्वेस्ट। पर रिक्वेस्ट मतलब अगर आपने यहाँ पे तीन रिक्वेस्ट मारे हैं, वन टू तीन या वन टू थ्री, तो इन तीन रिक्वेस्ट का आपको पैसा देना होगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको पर आवर के हिसाब से चार्ज करना पड़ता है। यहाँ पे आपको पर आवर, हर घंटे आपका जो सर्वर चल रहा है उस हिसाब से चार्ज, चार्जेस बनते हैं आपके। तो आप खुद सोचो यार, आप एक ऐसा, ऐसा एप्लीकेशन डिप्लॉय कर रहे हो जिसमें कम यूज़र हैं, कम यूज़र हैं और वो तीस दिन चलता है। तो अगर आप ये वाला सर्वर यूज़ करते हो, VPS यूज़ करते हो, वर्चुअल प्राइवेट सर्वर यूज़ करते हो, EC2 का एक इंस्टेंस यूज़ करते हो, तो वो चौबीस घंटा चलेगा, भले ही उस पर दो रिक्वेस्ट आए या तीन रिक्वेस्ट आए, तो उसका चार्ज होगा, हंड्रेड परसेंट उसका चार्ज आपसे लिया जाएगा। बट अगर आप इसमें कोई लैम्डा लिखते हो जो, जो तीन साल तक रखा रहता है, लेकिन उसको सिर्फ और सिर्फ तीन यूजर्स डिप्लॉय देखते हैं या यूजर्स एक्सेस करते हैं, तो इसमें आपको तीन यूजर का सिर्फ जो रिक्वेस्ट आई है उसका चार्ज देना पड़ेगा। तो इसमें पर यूजर के हिसाब से चार्जेस होंगे आपके भाई, इसमें पर यूजर के हिसाब से चार्जेस होंगे। इट विल चार्ज या based on per user how many, how many hours पर आवर्स के हिसाब से। इसमें पर रिक्वेस्ट के हिसाब से होगा, यूज़र ने क्या रिक्वेस्ट की है, कितने यूज़र्स ने रिक्वेस्ट की है, उस हिसाब से चार्जेस लिए जाएंगे। बात समझ में आई? अब आप कहोगे कि फिर तो जो serverless है वो तो बहुत बढ़िया है। बिल्कुल बहुत बढ़िया है अगर आपका एप्लीकेशन उस कैटेगरी में आता है तो। डिपेंड करता है आपका एप्लीकेशन कैसा कैसा है। हो सकता है आपका एप्लीकेशन हो जिसको बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे हो तो उस केस में वीपीएस ही बढ़िया है। यहाँ पे आपको मैनेज करना पड़ेगा, लेकिन वीपीएस ही बढ़ेगा। इसके और भी डिसएडवांटेज है, एडवांटेज है, ऐसा नहीं सिर्फ यही एडवांटेज है। तो अगर हम aws की बात करें तो आप यहाँ पे जाकर के देख सकते हो aws lambda lambda pricing आप चेक कर लो। एंड इसमें देखो serverless computing, एंड यहाँ पे आपको प्राइसिंग वगैरह मिल जाएगी। देख सकते हो कि क्या प्राइसिंग है। तो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ, लेट्स सी, बहुत कम इसकी प्राइसिंग है। तो यहाँ पे कैलकुलेट करने के लिए आ रहा है भाई, आई थिंक, हम्म, ठीक है, कैलकुलेट करना पड़ेगा। एक मिलियन रिक्वेस्ट शायद इसमें फ्री होती है, I don't know, मुझे अब इतना याद नहीं है, बट हाँ देखते हैं how aws pricing works. ठीक है, ये तो अलग है, हम्म, आई थिंक यही है aws lambda pricing, आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, तो लैम्डा प्राइसिंग में आप देख सकते हो यहाँ पे, ये नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आओ, ये देखो। तो यहाँ पे वन मिलियन रिक्वेस्ट अगर आपके सर्वर या फिर लैम्डा फंक्शंस को आती है वन मिलियन रिक्वेस्ट, जिसमें दस लाख रिक्वेस्ट अगर आती है तो आपका सिर्फ चार्ज होगा zero point zero zero point two zero dollar. बात समझ में? एंड बाकी GB seconds, GB seconds, every GB seconds, I think इसका मतलब होता है कि अच्छा ये, अच्छा ये भी देख सकते हो आप, फर्स्ट सिक्स बिलियन रिक्वेस्ट के हिसाब से ये है, फिर nine million, nine billion request के हिसाब से ये चार्जेस होंगे, फिफ्टीन बिलियन हिसाब से ये चार्जेस होंगे। तो इसमें भी कितनी रिक्वेस्ट आ रही है हिसाब से यहाँ पे है। आप एक्स एटी सिक्स प्राइसिंग भी है इसमें, ये भी अलग अलग है। ठीक है, तो इसका भी आप ध्यान रखोगे। बाकी और भी चीज़ आप पढ़ सकते हो इसके बारे में, बट हाँ अगर हम सिर्फ इसकी बात करें रिक्वेस्ट की, तो पर रिक्वेस्ट या कह सकते हो एक बिली, एक मिलियन रिक्वेस्ट पे आपको पॉइंट जीरो टू डॉलर देना है। इसका मतलब सिंपल है यार कि बहुत कम है। ठीक है, इवन आप जो aws E C two instance use करते हो उससे तो बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप ये वाला आर्किटेक्चर यूज़ करते हो तो काफ़ी तगड़ी चीज़ है। एंड एवरी जी बी सेकंड का मतलब होता है कितनी देर तक आई थिंक आपका फंक्शन एग्जीक्यूट होता है। ठीक है, एक बार इसको आप कंफर्म कर लीजिएगा। तो ये तो बहुत कम है, तो ये बहुत कम है, मतलब zero point zero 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 चार जीरो लगे हुए हैं यार, तो मतलब कह सकते हो इसको अभी आप ध्यान ही मत दीजिए। बाद में जब ये कंसे-, मतलब कह सकते हो कि जब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लगेगा, इसका मतलब आपका जो एप्लीकेशन है वो बहुत बड़ा बन चुका है। ठीक है, तो इस हिसाब से आप देख सकते हो, इसको थोड़ा और एक्सप्लोर कर लीजिएगा, मैंने सिर्फ बता दिया। एंड aws का ई सी टू वगैरह का चार्जेस जो हैं वो तो आपको पता ही है यार कि पर आवर के हिसाब से होता है, तो उसको आप भी देख लीजिए, उसको भी देख ले सकते हो। बट उस, उसमें भी थोड़ा महंगा आएगा, कौन सी मशीन आप यूज़ कर रहे हो, कितने जीबी की रैम यूज़ कर रहे हो, कितने जीबी का ये यूज़ कर रहे हो, कितने जीबी का वो यूज़ कर रहे हो, हार्ड डिस्क वगैरह, उस हिसाब से आपके कैलकुलेट होते हैं। पर फिर भी आपके चार्जेस बीस पच्चीस डॉलर तो आराम से आ जाएंगे, बहुत कम अगर आप यूज़ करोगे तो मिनिमम वाला तब बीस पच्चीस आ जाएंगे, अदरवाइज बहुत ज़्यादा आ सकते हैं, ठीक है। तो कह सकते हो कि अगर आप लैम्डा यूज़ करते हो तो छोटे यूज़र्स के लिए, जैसे हम लोग हैं या छोटे यूज़र्स हैं जिसके एप्लीकेशन पे कम रिक्वेस्ट आती हैं, वो उनके लिए लैम्डा बेस्ट है, उनके लिए लैम्डा बेस्ट है, ठीक है। तो दो यूज़र तो समझ, दो फायदे तो समझ गए। एक तो हमें इसमें डिप्लॉयमेंट का ध्यान नहीं रखना है, ये serverless है, दैट मीन्स आपके लिए serverless है, आपको सर्वर्स नहीं मैनेज करने हैं। अगर आप वीपीएस यूज़ करते हो तो आपको खुद से सर्वर्स मैनेज करने होते हैं। इसमें कौन सर्वर मैनेज करता है? इसमें aws की टीम मैनेज करती है। इसमें जो चार्ज लिए जाते हैं आपसे वो पर आवर के हिसाब से लिए जाते हैं। अगर आप कोई ई सी टू इंस्टेंस वगैरह स्पिन अप करते हो तो इसमें जो चार्ज लिए जाएंगे वो पर रिक्वेस्ट के हिसाब से लिए जाएंगे। बाकी और भी चीज़ें हैं, देख सकते हो। ये जो लैम्डा है या ये जो serverless है, ये जो इसकी स्केलेबिलिटी तगड़ी है, इसमें ऑटो स्केलिंग है। Auto scaling, auto scaling means what की अगर आज आपके सॉफ्टवेयर पे या आज आपके एप्लीकेशन को दस लोग यूज़ कर रहे हैं, कल को दस लाख लोग यूज़ करेंगे, तो इसमें आपको कुछ करना नहीं, इसमें अपने आप से सारी चीज़ें मैनेज हो जाएंगी, ऑटो स्केल हो जाएगा ये। ऑटो स्केल मीन्स कि हम तो सर्वर मैनेज नहीं कर रहे हैं, तो अगर इसमें बहुत सारे लोग आ जाते हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद से मैनेज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर वाले में क्या करना है, इसमें आपको भैया मशीन क्या यूज़ कर रहे हो क्या नहीं यूज़ कर रहे हो उस हिसाब से डिपेंड करेगा। ज़्यादा यूज़ आ रहे हैं तो आपको मशीन को बढ़ाना होगा, तो आपको मैनुअल करना पड़ेगा, ये मैनुअल करना पड़ेगा, मैनुअल करना पड़ेगा, ये चीज़ याद रखिएगा। तो ऑटो स्केलिंग इसमें मैनुअल है, ऑटो स्केलिंग मैनुअल है, ऑटो स्केलिंग या स्केलिंग मैनुअल, ऐसा नहीं नहीं हो सकता है, लेकिन मैनुअल आपको करना पड़ेगा। मशीन वगैरह की रैम वगैरह, मशीन वगैरह की आपको रैम बढ़ानी पड़ेगी। तो ये दो तीन फायदे हैं जिनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। कुछ चीज़ें और है भाई, कुछ disadvantages हैं, ये तो ये चीज़ें तो आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ। कुछ disadvantages उनको भी हम लोग डिक्लेयर कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कि ये जो लैम्डा है यार, नीचे ये वाला लैम्डा है, इसकी जो मैं बात कर रहा हूँ ये हमेशा नहीं ऑन रहता है। जब आप यूज़ करोगे तभी ऑन रहेगा, जब कोई रिक्वेस्ट आएगी तभी ऑन रहेगा, अदरवाइज ये सेट ऑफ कर दे कर दिया जाएगा। That means A W S set off कर देगा, बंद कर देगा। जो भी बैकएंड में सर्विस आप यूज़ कर रहे हो लैम्डा serverless की, वो बंद हो जाएगा। तो इसमें स्टेट को मैनेज नहीं कर सकते, तो इसमें थर्ड पार्टी चीज़ों से कनेक्ट करने में दिक्कत होती है। बताता हूँ कैसे। दिक्कत ये होती है यार कि सपोज आप डेटाबेस यूज़ कर रहे हो, और डेटाबेस मैं आपको एग्जांपल देकर के दिखाता हूँ। सपोज ये आपका एक फंक्शन है, लैम्डा फंक्शन है, जो एक डेटाबेस को यूज़ कर रहा है। किसे? जो एक डेटाबेस को यूज़ कर रहा है। So let me create database like this, डेटाबेस लाइक दिस, ये एक डेटाबेस को यूज़ कर रहा है और ऑब्वियसली बात डेटाबेस को यूज़ कर रहा है, तो सपोज इस इस लैम्डा को रिक्वेस्ट आई तो ये क्या करेगा, ये कॉल करेगा आपके डेटाबेस को। एक बार अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैं यहाँ पे बता भी देता हूँ कि ये ये क्या है, ये आपका डेटाबेस है, ये आपका ऐप है और ये आपका ये लैम्डा फंक्शन है, लैम्डा फंक्शन, लैम्डा फंक्शन है एफ एन, और ये है हमारा, ये हमारा डीबी है। तो सपोज रिक्वेस्ट आई हमारे पास यहाँ पे, इस लैम्डा को रिक्वेस्ट आई एंड रिक्वेस्ट आई तो इसने डीबी को कॉल किया एंड डीबी से रिस्पॉन्स मिल गया और रिक्वेस्ट चली गई। फिर रिक्वेस्ट आई, फिर इसने डीबी को कॉल किया, फिर रिस्पॉन्स चली गई। जैसे ही थोड़ी देर तक रिक्वेस्ट नहीं आएगी तो ये लैम्डा बंद हो जाएगा और लैम्डा बंद हो जाएगा तो एक कनेक्शन भी ब्रेक हो जाएगा। दैट मीन्स जब दोबारा रिक्वेस्ट आएगी तो फिर से कनेक्शन यहाँ पे क्रिएट होगा, कोई स्टेट नहीं मैनेज हो सकता, कोई आप कैश नहीं रख सकते हो। बात समझ में, अलग वो टेक्नोलॉजी अलग यूज़ कर लो अलग बात है, बट यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी, ये चीज़ याद रखिएगा। तो यहाँ पे स्टेटलेस ये है, तो स्टेटलेस की थोड़े बहुत प्रॉब्लम होगी। नॉर्मल यहाँ पे क्या है कि आप कैश यूज़ कर सकते हो, कनेक्शन पूलिंग वगैरह यूज़ कर सकते हो, कनेक्शन पूल कर लो तो काफ़ी देर तक कनेक्शन अवेलेबल रहता है, जिससे कि कनेक्टिविटी तगड़ी हो पाती है, ठीक है। और अगर ये स्टेटलेस है तो ये स्लो भी है भाई, क्योंकि यही रीज़न है, क्योंकि अपने आप बंद हो जाएगा। तो हर बार ये क्या है कि ये जो है, अगर ये स्टेटलेस है तो स्टेटलेस है, ये स्टेटलेस है, स्टेटलेस है, साथ ही साथ में ये क्या है, ये स्लो भी है बाकी के टर्म में। मैं बताता हूँ कैसे स्लो है, ये फास्ट है, ठीक है। और यहाँ पे स्टेट मैनेज कर सकते हो, कनेक्शन पूलिंग वगैरह कर सकते हो, कनेक्शन पूलिंग वगैरह कर सकते हो, तो स्टेट आराम से मेंटेन कर सकते हो, क्योंकि ये चौबीस घंटे रनिंग है। और ये फास्ट है एज कंपेयर टू लैम्डा। मैं बताता हूँ कैसे, मैं लॉजिक भी देता हूँ आपको कैसे फास्ट है, क्योंकि ये जो है ये ट्वेंटी फोर आवर्स रनिंग है आपका सर्वर है, आवर्स रनिंग सर्वर है, आप कंट्रोल इसे कर रहे हो, ट्वेंटी फोर आवर रनिंग है, आप कंट्रोल कर रहे हो, और ये ऑटोमेटिक कंट्रोल हो रहा है। This is actually controlled by automatic, ये ऑटोमेटिक AWS के द्वारा कंट्रोल हो रहा है, ऑटोमेटिक। तो क्या होगा कि सपोज रिक्वेस्ट आई और आपके लैम्डा ने रिक्वेस्ट को सर्व किया, उसके बाद एक घंटे दो घंटे तक रिक्वेस्ट नहीं आई, AWS ने क्या किया, वो सर्वर को बंद कर दिया, दोबारा रिक्वेस्ट आई तो चीज़ें स्टार्टिंग से इनिशियलाइज होंगी, बात समझ में आई? तो हल्का सा यहाँ पे स्लो देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू दिस। इतने हार्डवेयर अच्छे हैं, आपको देखने को तो मिलेगा, बट हाँ एक्चुअली स्लो है। और यहाँ पे चौबीस घंटे सर्वर रनिंग है, सब चीज़ें अप हैं, रिक्वेस्ट आई खटाक से सर्व हुई, रिक्वेस्ट आई खटाक से सर्व हुई, बात समझ आई? और ये स्लो है क्योंकि बार बार चीज़ें बंद हो जाएंगी दोबारा चलेंगी, बार बार चीज़ें बंद हो जाएंगी दोबारा चलेंगी, जब तक रिक्वेस्ट हैंडल कर रहा है तब तक ये कर रहा है, बात समझ आई? तो ये इसके कंपेरिजन में तो स्लो है ही। और भी चीज़ें हैं भाई, और disadvantages की मैं बताता हूँ। अगर आप serverless यूज़ करते हो तो इसमें आपके पास कोई कंट्रोल ही नहीं रहता है, you can not control any software, या आपके पास कोई कंट्रोल नहीं है, सारी चीज़ें मैनेज करनी, सारी सारी चीज़ें AWS बैकएंड से मैनेज होंगी, तो you can not have a control, you can not manage anything, you can not manage anything. इसका डिसएडवांटेज ये है कि सपोज आपको लॉग्स देखने हैं, अब लॉग्स अपने हिसाब से आप लॉग्स आउटपुट नहीं कर सकते हो, जो AWS देगा वही कर सकते हो। तो आप इतने अच्छे से, सपोज आपको लॉग्स पढ़ने हैं और आप उतने अच्छे से नहीं कर पाओगे जितने अच्छे से आप अपने सर्वर पे कर लोगे, वास्तव में। तो यहाँ पे आपकी कंट्रोलिंग है, यू आर द कंट्रोलर या you are the owner, you are the owner या कंट्रोलर। आप कंट्रोल चाहिए, आप कंट्रोल करो सारे सॉफ्टवेयर को, आप मैनेज करो सारे सॉफ्टवेयर। मेहनत जरूर लग रही बट वो आपकी चीज़ है, आप उसको अपने हिसाब से स्केल कर सकते हो, इसमें आप नहीं मैनेज कर रहे हो, बात समझ में? तो आप नहीं कर सकते हो। सपोज आपको कोई पोर्ट इसमें ऑफ करना है, आप कर ही नहीं पाओगे। या सपोज आप एस एस एच एक्सेस कर रहे हो या कोई भी पोर्ट एक्सेस कर रहे हो और AWS ने उसको ऑफ कर दिया, AWS ने उसको ऑफ कर दिया, आप क्या करोगे भाई? ठीक है, तो इस हिसाब से देखा जाए तो बहुत सारी डिसएडवांटेजेस भी है, एडवांटेजेस के साथ साथ डिसएडवांटेजेस भी। इसमें आपको मैनेज तो करना है बट आपको जो पोर्ट चाहिए ओपन वो ओपन कर लो, जो पोर्ट्स बंद करने वो बंद कर लो, अपने हिसाब से कर लो। तो इसमें मेहनत है, इसमें मेहनत नहीं है बट इसमें कंट्रोल ज़्यादा है, बात समझ में? ओके, कुछ और चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इसका नुकसान यही है कि इसमें ऑटो स्केलिंग फीचर है और गलती से आप टेस्ट कर रहे हो, इसमें दो मिलियन रिक्वेस्ट आपने हिट कर दी टेस्टिंग करते समय, तो दो मिलियन जब रिक्वेस्ट हिट हो गई तो इसका चार्ज आ जाएगा भाई, इसका चार्ज आ जाएगा, और इसका चार्ज आ जाएगा तो दिक्कत होगी। यहाँ पे आपने दो मिलियन रिक्वेस्ट हिट कर दी गलती से एक्सीडेंटली टेस्टिंग करते समय, और टेस्टिंग करते समय हिट कर दी तो उसका चार्ज आ जाएगा। बट इसमें पर आवर के हिसाब से चार्जिंग है तो इतना दिक्कत नहीं होगी जितना दिक्कत इसमें होगी। आप AWS को क्या एक्सप्लेन करोगे, मैं टेस्ट कर रहा था, ठीक है। तो इस हिसाब से बहुत सारे कह रहे हैं कि चीज़ें हैं एंड बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, बहुत सारे डिसएडवांटेज हैं। तो कुछ चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस की हैं, कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, लेकिन आपको इस वीडियो से ये गाइस समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली serverless का मतलब क्या होता है एंड serverless को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं। And if you want to explore more तो मैं तो कहूँगा कि आप यहाँ पे AWS पे लॉग इन करिए, मैं दिखाता हूँ, एंड यहाँ पे लैम्डास को एक्सेस करिए। अगर अकाउंट नहीं तो अकाउंट बनाइए, क्रेडिट कार्ड जरूर लगेगा, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे जाइए, लैम्डा को यूज़ करिए, लैम्डा को क्रिएट करिए एंड चीज़ों को समझिए। मेरा टेस्टिंग अकाउंट है, ठीक है, सो ये देखिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे जाइए, फंक्शंस को क्रिएट करिए एंड देखिए मैंने कुछ फंक्शंस एक दो बनाए हैं, ठीक है। फंक्शन को क्रिएट करिए एंड यहाँ पे टेस्ट करिए। आप यहाँ पे ऑटोमेटिक फ्रॉम स्क्रैच बना सकते हो, यूज़ अ ब्लू प्रिंट कर सकते हो, कंटेनर वगैरह यूज़ कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। तो इसको जाके एक्सप्लोर करिए एंड आप इसको एक्सप्लोर करोगे तो और भी चीज़ें रहेंगी। कमेंट सेक्शन में बताइए भैया ये वीडियो कैसा लगा, और इस तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट में अपना नाम लिखना मत भूलिएगा, और आप कहाँ से भी लिखना मत भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस पे आए, C D C I pipeline वगैरह पे आए, अगर चाहिए तो यस भी लिख दीजिए। ओके, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। और इसका प्रैक्टिकल वगैरह चाहिए तो बता दीजिए, हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेंगे किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, किसी भी एनवायरनमेंट का, और हम लोग प्रैक्टिकल करके भी देखें। ओके, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।